नमस्कार विद्यार्ती मित्रों, इविद्या गुजराती मा तमारू श्वागत छे, धोरण दस्नी बोडनी परिक्षा माटे, आपने जे IMP प्रश्णोनी वीडियो सिरील सरू करी छे, तेमा आजे सामाजिक विग्ण्यान विशेमो विभाग डीना इटले के चार गुण ना मोश्ट IMP प्रश्णोनी वाद करी शू, तो विडियो ने अंतसुदी जोवानू भूलता नई, अने बिजा तमाम विशेना IMP प्रश्णो मेडववा, अत्यारेज इविद्या गुजराती ने सब्सक्राइब करी ले जो, तो चलो शर्वाद करिये आजना विडियो नी, सर्व प्रथम आपने विभाग D विशे धोडी वाद करी ले ये, तो विभाग D मा तमारे 6 प्रश्णो माथी 4 प्रश्णो ना जवाब लखवाना रहिशे, तेनी साथे तमारा माटे नक्षो छे, ते फरजियात रहिशे, वेजिया चार गुणना व्रश्णो छे, एक कुल तमारे 4 प्रक्रण मोधी पूछा से, अने ए प्रक्रण चे, प्रक्रण 5, प्रक्रण 10, प्रक्रण 8, अने प्रक्रण 20, लेके जो आज 4 प्रक्रण चे, तेनी तमे वेवस्तित रीती तैयार करी लेशो, तो आज 4 प्रक्रण मोधी तमारे 4 गुणना एटले के मोटा क्वेश पुछावाना छे, हवे जुईये आपने चेप्टर वाइस आईएमपी प्रश्णो, सर्व प्रथम प्रक्रण पांच नी बात करिये, तो प्रक्रण पांच मोधी तमारे कुल पांच आईएमपी प्रश्णो तैयार करवाना छे, कि जे बोडनी परिक्षामों श्वय सो टका पुछावानी संभावना छे, प्रथम प्रश्ण चे, प्राचिन भारतनु दातु विध्यामों प्रदान जणावो, बिजो प्रश्ण चे, प्राचिन भारते विग्ण्यान शेत्रे आपेलो वार्षो जणावो, लेके प्राचिन भारतनु जी विग्ण्यान शेत्र चे, त्यानो वार्शो लखवा當 प्रश्न्यों छे प्राचीन भारते रसाइन विद्यामों साधेली प्रगतीयने वर्गति वहल्णशन पेपर नू एनालिसिस करी और में तमने अफफामों आविया छे इटले के आवखतनी बोडनी परिक्षा माटे प्रक्रण पांच मोथी आ पांच प्रष्णों मोष्ट आईएमपी छे जो तमने ना वडता होई तो अत्यारेज आ पांच प्रष्णों छे तेनी तैयारी शरू करी दे जो तमे तमारी नोटबूक नी अंदर आ क्वेशन नी लखी शको छो अत्वादो तमे आ प्रष्णोंनो स्क्रिन्शोट पन लई शको छो हवे जो ये आपने प्रक्रण 10 ना प्रष्णों तो प्रक्रण 10 मोधी प्रथम प्रष्णों चे विविद कृषी पद्धतियों सविस्तार समझावो अत्वा तो कृषी ना प्रकार जनावो आ क्वेशन चे ते अपन आवखत नी बोड़नी परिक्षामों पुचाई शके तो कृषी नी विविद पद्धतियों अने कृषी ना प्रकारों चे ए प्रष्णों ने तमे अवश्य तैयार करीले जो बिजो प्रष्णों चे भारतमों कृषी सेत्रे आवेला टेक्निकल सुधारा जनावो पारतनी अंदर जे कृषी सेत्र चे तेनी अंदर जे टेक्नि थया चे तेना विशे तमारे लखवानू रहीशे तरीजो प्रस्टन चे भारतमों क्रूशी सेत्रे थयला संस्थागत सुधारा वर्णू और यह संस्थान गद नहीं परन्तु संस्थागत टाइपिंग मो थोड़ी मिश्टिक चे तो कि जे कुरुषी शेत्रनी अंदर संस्तागत सुधारा धया छे तेना विशेनों क्वेशन पन बोड़नी परिक्षामों पूछाई शके छे एना पची चोथो प्रश्ण छे कि जी आ प्रक्रण मोथी मोष्ट आईएमपी छे खरियालै खरांती विशे टूंग नोद लखो आक्वेशन चे जो विबाग डीमोंना पूछाय तो विबाग सीमा त्रण गुननी अंदर पन पूछाय शके छे इड़ले के आ क्वेशन तमारा माटे सौथी मोष्ट आईएमपी छे तो हरियाड़ै क्रांती विशे टूंगनो तमे तैयार करीले जू एना पची पांचमो प्रश्ण चे बारतनी खेती पर वेश्वी करणनी असर जणावो जे भारतनी खेती चे तेना उपर वेश्वी करणनी कई-कई असरो धई छे ते क्वेशन ने पन तमे अवश्य तैयार करीले जू तो प्रक्रण दसमो थी तमारे आप 5 प्रश्णो तैयार करवाना चे जे मो फिवीद क्रुषी पद्धतियो अत्वा तो क्रुषी ना प्रकारो पारतमों कुरुषी सेत्रे थेला टेकनीकल सुधारा अने संस्तागत सुधारा हरियाली क्रांती ने भारतनी खेती उपर वेश्वी करणनी असरो तो आटला प्रश्णों छे ते अत्यारिस तमे तैयार करीले जो अवेवाद गरिये प्रक्रण अढ़ार नी तो प्रक्रण अढ़ार मोथी तमारे कुल छक्वेशन तैयार करवाना छे चैने अंदर प्रथम क्वेशन छे बावरुदीना कारणों नी चर्चा करो जे बाववदारों थाई छे इस शाना कारणे थाई छे, तेना मटे कया कारणू जवाबदार छे, ते दमारे लखवानू रहशे बिजो IMP क्वेशन छे, ग्राहक ना अधिकारो अने फरजो सविस्तार समझावो आ प्रक्रण मोथी आ सवथी मोष्ट IMP प्रश्णों छे, ये ग्राहक ना अधिकारो कया छे, अने तेनी फरजो कई छे, तो आ क्वेशन ने आ प्रक्रण मोथी तमें मोष्ट टोप लिष्ट नी अंदर राखी, अने तैयार करीले जो एना पछे त्रिजों कुेश्चन छे, ग्राहके खरीदी करती वकते कई-कई काझी राखवी जोईए, कोई ग्राहक खरीदी करवा जायी छे, तो आने खरीदी करती वकते कई-कई बाबतोनु ध्यान राखवो जोईए એ ક્વેશન છે ત્ય પણ પરિક્ષાની દ્રષ્ટિ એ ખુબજ મહત વણો છે चोथो क्वेशन छे ग्राहकोना हीतोना रक्षण माटे सरकारे लिधेला फिविद पगला जणावो जे ग्राहकोना अमुक हीत छे ये हीतोनु रक्षण थाई। માટે સરકારે કયા પગલા આમલમો મુક્યા છે અથવા તો કયા પગલા લિધા છે તેના વિશ્યને ટુંગ નોદ પણ પરીક્ષા મો પૂછાઈ શકે છે પાંચ મો ક્વેશન છે ભાવ નીંતરણ માટેના મુખ્ય બે ઉપાયો ની ચર્ચા કર જવાપદાર છે આ ક્વેશન છે તે પણ પરીક્ષાની દ્રષ્ટી આઈ એમ્પી છે તો પ્રક્રણ અધાર મોથી તમારે સમજાવાનુ અવેવાદ કરીએ પ્રક્રણ વિષ્ટના IMP પ્રષ્ણો ની તો પ્રક્રણ વિષ્મથી તમારે કુલ ચાર IMP પ એક્જામ માટે છે બીજો ક્વેશન છે તે જોઈ લીએ તો કે બીજો ક્વેશન તમારે તયાર કરવાનો છે આંતકવાદ એક વેશ્વીક સમશ્યા છે સમજાઓ જે આંતકવાદ છે ત્યનાથી વિશ્વના મૂટા ભાગના બધા દેશો છે તે પિડાય છે તો આ કવેશ્વાદ કઈ રીતે એક વેશ્વિક સમશ્યા છે એ વિધાને દમારે પચી વાદ કરીએ ત્રીજા કવેશન ની તો ત્રીજો કવેશન છે આંતક વાદ ની આર્થી કશરો વિશે નોધ લખો પરીક્ષાની દ્રષ્ટી આ કવેશન એટલો આઈ એંપી નથી પણ તેની જગ્યાઈ જે સામાજીક અસરો આંતક વાદ ની છે તે મોસ્ટ આઈ એંપી છે પરંતુ એકવાર આ કવેશન ઉપર પણ તમે નજર કરી લે જો ચોથો કવેશન છે અનુસૂચી જાતી અનુસૂચી જાતી અનુસૂચી જાતી ના કલ્યાણ અને વિકાસમાટે ની ગવઈયુ ખરવામો અવેલી છે તેના વિશેની ટુંક નોદ આ પ્રકરણ મોથી મોસ્ટ આઈએંપી છે અને આ કવેશન છે એ તમારી એકમ કશોટી ની અંદર પણ પૂછાઈ ગયો છે અને બોડની એકજામ માટે પણ મોસ્ટ આઈએંપી લિષ્ટ ની અંદર આ કવેશન આવે છે તો તમે કૂલ ચાર પ્રક્રણ મોથી અટલા કવેશન તયાર કરી લેશો તો તમે સેક્શન લીની અંદર સારા મો શા તમને કેટલુ યાદ રેચે અને જી પણ તમારે કેટલી મહેનત કરવાની જરુરીયાત છે થેંક્યુ ફાર વાચીં મળાઇશુ નેક્ચ્ટ વિડીઓ ની અંદર કોઈ બિજા વિશેના IMP પ્રષનો સાથે